देश में 15 से 18 साल के बच्चों का कोरोना वैक्सीनेशन शुरू हो चुका है। आज बच्चों के वैक्सीनेशन का दूसरा दिन है। सोमवार को पहले दिन करीब 40 लाख बच्चों को कोरोना का टीका लगाया गया, जबकि अब तक चौवन लाख से ज्यादा बच्चों ने रजिस्ट्रेशन करवा लिया है। आपको बता दें कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने ट्वीट कर बताया था कल रात आठ बजे कि जो आंकड़े आए हैं उसके मुताबिक 40 लाख से ज्यादा बच्चों ने पहले दिन कोरोना का टीका लगवाया। ऐसे में देश भर में पहले दिन के वैक्सीनेशन के आंकड़े पर पीएम मोदी ने भी खुशी जाहिर की और बच्चों का हौसला बढ़ाया। उन्होंने ट्वीट कर कहा कि कोविड 19 से युवाओं को सुरक्षा दिए जाने की दिशा में हमने एक महत्वपूर्ण कदम आगे बढ़ाया है। 15 से 18 साल के बीच टीका लगवाने वाले मेरे सभी युवा दोस्तों को बधाई, उनके परिजनों को भी बधाई। मैं सभी युवाओं से गुजारिश करूंगा कि वो भी आने वाले दिनों में टीका लगवा लें। साथ ही आपको बता दें कि दिल्ली में बीस हजार से ज्यादा बच्चों को वैक्सीन की पहली डोज लगाई गई। मुंबई में करीब 6000 बच्चों को कोरोना का टीका लगाया गया। साथ ही देहरादून की बात करें तो वहां 8000 बच्चों को वैक्सीन लगाई गई। ऐसे में मध्य प्रदेश में भी 10 लाख बच्चों को वैक्सीन देने का दावा किया गया है। जिस तरह से राज्य सरकारों ने जबरदस्त इंतजाम किए हैं और बच्चों के पेरेंट्स उत्साहित काफी नजर आ रहे हैं। अगर इसी रफ्तार से वैक्सीनेशन चलता रहा तो वो दिन दूर नहीं जब देश में 15 से 18 साल के सभी बच्चों का वैक्सीनेशन का लक्ष्य पूरा कर लिया जाएगा। ऐसे में Uttarakhand के मुख्यमंत्री ने दावा किया है कि वो बहुत जल्द बच्चों का 100% वैक्सीनेशन पूरा करा लेंगे। यानी कि कल से बच्चों के लिए वैक्सीन ड्राइव शुरू हो गई है, जिसका आज दूसरा दिन है। इसके साथ ही आपको ये भी बता दें कि कल 40 लाख बच्चों को वैक्सीन लग चुकी है और ऐसे में एक लक्ष्य रखा गया है कि बहुत जल्द सभी बच्चों को वैक्सीन लगा दी जाए। महाराष्ट्र में सोमवार को कोरोना के 12,160 नए मामलों ने हड़कंप मचा दिया है। राज्य में 24 घंटे में भीतर 11 लोगों की जान भी चली गई है और इनमें से अकेले मुंबई में 8,082 नए कोविड केस सामने आए हैं और जबकि दो लोगों की जान गई है। साथ ही राज्य में आपको बता दें करीब 70 नए ओमिक्रॉन संक्रमितों की पुष्टि भी हुई है, जिसमें 40 मरीज मुंबई से ही निकले हैं। मुंबई में कोरोना वायरस के 24 घंटों के भीतर आए आठ हजार बयासी मामले रविवार के आंकड़ों की तुलना में 19 से ज्यादा हैं। इसी के साथ ही शहर में अब सक्रिय मरीजों की संख्या सैंतीस हजार दो सौ चौहत्तर तक पहुंच गई है। हालांकि पिछले शहर में संक्रमण के कारण दो लोगों की जान चली गई थी, जबकि रविवार को किसी की भी जान नहीं गई। ऐसे में मुंबई में नब्बे फीसदी केस बिना लक्षण वाले ही मिल रहे हैं। अधिकारियों ने बताया है कि रविवार को शहर में आठ हजार तिरसठ मामले दर्ज किए गए थे। वहीं शनिवार को माया नगरी में छह हजार तीन संक्रमण के मामले दर्ज हुए थे। महाराष्ट्र में ओमिक्रॉन संक्रमण की बात करें तो सोमवार को 60 से ज्यादा मरीजों की पुष्टि हुई है। इनमें से 34 की report Indian Institute of Science Education and Research और 34 मरीजों की report National Centre for Cell Science ने जारी की है। रिपोर्ट के मुताबिक ओमिक्रॉन मामलों की संख्या मुंबई में 40, पुणे में 14, नागपुर में 4, पुणे ग्रामीण और पनवेल में 3 दर्ज की गई है। इसके अलावा कोल्हापुर, नवी मुंबई, रायगढ़ और सतारा में एक एक ओमिक्रॉन संक्रमित के मामले मिले हैं। अब तक राज्य में ओमिक्रॉन वेरिएंट के संक्रमितों की संख्या 600 के करीब पहुंच चुकी है।